हेलो गाईज आपका मेरी चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है आज हम डारेक्टेड ओफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्क्षिट नंबर 32 करेंगे जो की क्लास 7th की है और सब्जेक्ट है 23 यह वर्क्षिट 18th November 2021 की है तो यह शुरू करते हैं आज की वर्क्षिट लाइट तूडे मनीश along with his friend was using a magnified lens to observe the body parts of the cockroach आज मनीश को लैब में लेके गए होंगे तो वहाँ पर मनीश क्या करा था जो cockroach के body parts को magnified lens से देख रहा था मनीश noticed that without the magnified lens he could not see the cockroach body parts properly मनीश ने यह observe कि जब magnified lens को वो use नहीं कर रहा है without magnified lens वो cockroach के different parts को नहीं देख पा रहा है अब हम देखते हैं इसका reason क्या कहा गया अभी तक कि जब मनीश को लैब में लेके गए वहाँ पर उन्होंने क्या दिखाया उनको cockroach के different parts दिखाये तो उन्हें magnified glass दिया गया जब magnified glass दिया गया तो cockroach के different parts अच्छे से नजर आ रहे थे लेकिन जब magnified glass नहीं था तो cockroach के different parts कि बहुत छोटे थे ना तो वो clear नहीं हो रहे थे तो आईए जानते हैं इसका reason क्या है magnified glass या magnified lens the magnified glass is actually a type of lens it is used to read very small print यह कभी यूज किया जाता है कि बद जब बहुत कुछ छोटा लिखा होता है उसको पढ़ने के लिए इसका यूज किया जाता है lens are widely used to spectacles, telescopes and microscopes lenses का यूज कहां किया जाता है चश्मे में किया जाता है lens are transparent ये कैसे होते है lens transparent होते है मतलब कि हम आर पार आज easily असानी से देख सकते है light can pass from there और light में में क्या होती है easily pass हो जाती है तो देखो क्या कहां अभी हमने देखो जो चश्मे होते हैं spectacles होते हैं उसमें दोनो टाइप के lens concave और convex lens use किये जाते है अब देखो हम कहते है lens की बात कर रहे है तो lens यहाँ पर two type की होते है एक होता है convex और दूसरा होता है concave the lens which is thicker in middle than at the edges are the convex lenses देखो कौन से lens ऐसे lens जो middle में ठीकर होते है मतलब कि बीच में से क्या होते है मोटे होते हैं यह lens वो lens जो क्या होते है beach में से क्या है मोटे है और side से क्या है पतले है ऐसे lens को हम convex lens कहते है convex lens converse the light generally falling on it अब इस पर कोई light गिरती है ध्याँ से समझो क्या कहा जा रहा है जब convex lens पर कोई light किरती है तो वो converge कर देता है मतलब band कर देता है अंदर की तरह इस तरह से इस तरह से क्या कर देता है उस light को band कर देता है इसी लिए इसको हम क्या कहते है converging lens भी कहते है ध्याँ से समझो जब भी convex lens यह बीच में से क्या है मोटा है किनारों से क्या है पतला है जब भी convex lens पर जब light गिरती है यहाँ से light गिरती है तो वो क्या करता है उसको अंदर कितरों bend कर देता है invert bend कर देता है इस तरह के lens को क्या कहते है convex lens करते है अब second देखते है concave lens the lens which is thinner in the middle than at the edges of the concave जो क्या हो किनारों से क्या हो मोटे हो साइडों से क्या हो मोटे हो और बीच में से क्या हो पतला हो comparatively तो ऐसे lens को हम क्या कहते है concave lens ऐसे lens को क्या कहा जाता है concave lens और जब इस concave lens पर light गिरती है light गिरती है न जब इसके उपर then concave lens diverts the light falling on it therefore it is called diverging lens जब इस पे light गिरती है तो यह क्या करता है light को spread कर देता है इस तरह से और बिखेर देता है दूर की तरफ न समझे तो इसे हम क्या कहते है क्या क्या किया था यहां पर समझते यह ता क्या पर यहाँ प्रम्ट पर ने करता है उसको डाइवर्ज कर देता है यह डिफेरेंस आपको अच्छे से याद करने होगा इए डिफ्रेंस अब देखते है आगे, क्या कहा गया, image is formed by lens, अब lens पे जो image बनती है, वो कैसे तरह से होती है, फर्स्ट है, convex lens, convex lens has formed a real and inverted image, जो convex lens है, यह जो इस तरह का lens है, वो हमेशा किस तरह की image किस तरह की बनाता है, एक तो real image बनाता है, second inverted image बनाता है, but when an object is placed very close to the lens, एक तो देखो, यहाँ पर हमने कोई चीज रखी है, कोई object रखा हुआ है, तो उसके जब image बनेगी, कहाँ पर, convex lens पे बनेगी, तो वो क्या होगी, एकचर में real होगी, और क्या हो जाएगी, inverted हो जाएगी, मतलब कि उल्टी हो जाएगी, लेकिन जब हम इसके नजदीक कोई चीज रख देंगे, हमने कोई नजदीक, इसके lens के नजदीक कोई चीज रख दिया है, तो वो क्या बन जाएगी, एक तो क्या हो जाएगी, यहाँ पर virtual हो जाएगी मतलब अभासी हो जाएगी, erect हो जाएगी और magnified हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी आकार से ना, यहां से समझते हैं, देखो, यह देखो, यहां पर first हमने लिया, convex lens लिया, first हमने लिया convex lens, यह convex lens है, जब हम क्या करते हैं, जो image है, जो हमें image बनानी है, हमने तो image कैसी बनेगी, inverted बनेगी, मतलब की उल्टी बनेगी, और क्या होगी, inverted होगी, और इसके लावा क्या हो जाएगी, दियल हो जाएगी, लेकिन जब हम इसकी नजदीक वही चीज़ ले आते हैं, convex lens की नजदीक हम वो चीज़ ले आते हैं, तो first हो क्या हो जाएगी, यहां जितना दिया है ना उससे बड़ी हो जाएगी, यह वाली बात समझ गए होगे आप, उसकी बात, when it is used to object that magnify implication, the convex lens is called magnify glass, जब हम क्या यूज करते हैं, magnification के लिए यूज करते हैं, बड़ी चीज़ करने के लिए यूज करते हैं, तो उस समय से क्या कहते हैं, magnify glass कहते हैं, ठ cave lens, जैसे कि यह वाला जो lens है, यह कैसी image बनाएगा, यह हमेशा smaller बनाएगा, छोटी होगी, erect होगी, सीधी होगी, virtual होगी, अभासी होगी, तो यह बहुत ही आसान सी है, हम कोशन कर लेते हैं, देखो क्या कहा गया है, कोशन में फटा फट समझते हैं, कोशन नमबर बन, look at the spectals of any of your family members, of your, identify whatever it is, a concave और convex, देखो आपके family member में जो चश्मे यूज करते हैं, तो उसके अंदर जो mirror, या उसके अंदर जो lens यूज किया जाता है, वो concave है या convex है, तो देखो जब चश्मे मनाय जाते हैं, तो उसके अंदर दोनों ही concave और convex, दोनों इतरह के lens यूज किये जाते हैं, वो depend करता है, eyesight कि आपको दूर का साफ दिखाई दे रहा है, या आपको पास का साफ दिखाई दे रहा है, तो उसके according यूज किये जाते हैं, तो आप यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं, क्योंकि कई बार जो lenses बनते हैं, ना glasses बनते हैं, उन आप अपने coding लिख सकते कि कौन सा गोगल ने कौन सा चश्मा यूस किया गया है Question number second देखते हैं क्या कहा गया है Which type of a lens form of ritual image Always Always ritual image कहां पर आती है Concave lens की Second answer क्या हो जाएगा Question number three Convex lens का use magnified lens के जैसे use किया जाता है तो इसमें लिख देंगे yes तो ये थे हमारे आज की worksheet worksheet को complete करके अपने teacher से चेक करवाईए और प्लीज मिरे चैनल को like कीजिए, subscribe कीजिए और share कीजिए Thank you guys